Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो Friends, आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट है क्योंकि आज मैं जो Hair Wash की वीडियो शेयर कर रही हूँ After Holi की कर रही हूँ कि होली खेलने के बाद जशन को हमने कैसे Hair Wash करवाया। उसके बालों में कलर बहुत ज़्यादा लगा हुआ था। आप देख सकते हैं कि जशन ने अपने होली फेस्टिवल को पूरा एंजॉय किया है। तो अब मैं आपके साथ उसके Hair Wash की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। तो चलिए Friends, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, आप देख सकते हैं इसके बालों में कलर कितना ज़्यादा लगा हुआ है। इस वीक वैसे मैं इसे वीक में एक बार Hair Wash करवाती हूँ, बट इस वीक जशन को तीन बार हमने Hair Wash करवाया है जस्ट because Holi की वजह से, क्योंकि तीनों पूरा वीक वो होली खेलता रहा है और जब भी उसके बाल गीले हो जाते थे या बालों में कलर कलर लग जाता था तो Hair Wash करवाना ही पड़ता था, क्योंकि उसके बालों की लेंथ लंबी है और बालों में फिर इचिंग वगैरह होती है तो Hair Wash करवाना पड़ता था। तो ये लास्ट एंड फाइनल है, जिस दिन होली है उसी दिन की वीडियो है। अब इसके बाद मैंने उसे बिल्कुल भी होली खेलने नहीं दी है। तो आप देख सकते हैं कि उसके बालों में कलर बहुत ज़्यादा लगा हुआ है। तो सबसे पहले मैं पानी डालूंगी ताकि जितना भी कलर है वो सारा उसके बालों में से निकल जाए। उसके फेस पर भी इतना ज़्यादा ग्रीन कलर लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि कितना कलर उसके बालों में है। बच्चों को तो होली का फेस्टिवल काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा जशन ने एंजॉय किया। पूरा वीक वो होली खेलता रहा है। तो सबसे पहले मैं अच्छी तरह से पानी डाल रही हूँ ताकि कलर वगैरह सारा अच्छी तरह से निकल जाए। उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है तो Hair Wash करवाने में बड़ी ज़्यादा परेशानी होती है। बार बार Hair Wash करवाना काफ़ी मुश्किल लगता है। अब मैं उसे हफ्ते में एक बार ही Hair Wash करवाती हूँ। समर में तो मैं वीक में दो बार करवाती हूँ क्योंकि स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है। तो आप उसके बाल देख सकते हैं कि सारा जितना कलर है वो निकल गया है। अब मैं अच्छी तरह से उसके बालों में शैम्पू करूँगी। कलर की वजह से ना उसके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए थे, बाल बिल्कुल रूखे रूखे से हो गए थे। इसके बाद मैंने कोकोनट ऑयल से उसकी अच्छी तरह से ऑयलिंग की है। काफ़ी ज़्यादा मैंने कोकोनट ऑयल लगाया ताकि उसके बाल जो इतने ड्राई ड्राई हुए हैं वो ठीक हो जाएं। शैम्पू भी मुझे दो तीन बार करना पड़ा क्योंकि बालों में कलर काफ़ी लगा हुआ था। पहली बार तो जब मैंने शैम्पू किया तो शैम्पू भी सारा पिंक हो गया था, इतना कलर उसके बालों में था। उसके फेस पर, उसके हाथ सारे कलर, बहुत ज़्यादा कलर लगा हुआ है। तो आप सबका होली फेस्टिवल कैसा गया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, आपने कैसे एंजॉय किया मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना अपना होली फेस्टिवल के बारे में। तो जशन के बालों में ऑयलिंग भी हुई हुई थी और कलर वगैरह की वजह से बाल काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए थे, बालों में डस्ट भी काफ़ी थी। तो इसके बाद मैं फिर से शैम्पू करूँगी।
अच्छी तरह से मैं मसाज कर रही हूँ। उसे इचिंग बहुत ज़्यादा हो रही थी। अच्छी तरह से इसके बाल जब इसके अच्छी तरह से सूख गए थे नेचुरली मैंने उसके बालों को चार पाँच घंटों के लिए ड्राई होने दिया, सूखने दिया। उसके बाद मैंने कोकोनट ऑयल से उसके अच्छी तरह से बालों पर मसाज की है, ऑयलिंग की है। आप देख सकते हैं कि कितना पिंक कलर अभी भी निकल रहा है। हमारे यहाँ अमृतसर में ट्वेंटी एट को होली सेलिब्रेट सबने की है, बट कई जगह ट्वेंटी नाइन को भी होली सबने सेलिब्रेट की है। आप जशन के बालों की लेंथ देख सकते हैं, उसके बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी है, बालों की लेंथ बहुत इंक्रीज़ हो रही है। कलर आप देख सकते हैं कितना कलर उसके बालों में से निकल रहा है। तो जशन के Hair Wash की वीडियो या हेयर से रिलेटेड वीडियो आप सब बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो अगर आपको ये वाली वीडियो भी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए या फर्स्ट टाइम आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को कर दीजिए लाइक, और हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना। इसके बाद मैं ऑयलिंग की वीडियो भी आपके साथ शेयर करूंगी और जुड़े की वीडियो भी मैं शेयर करूंगी। तो अभी भी उसके बालों में ऑयलिंग, ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ है, तो मैं दोबारा से उसको शैम्पू लगा रही हूँ। शैम्पू आज मैंने clinic plus, clinic plus shampoo use किया है। वैसे काफ़ी टाइम हो गया है मैं उसके बालों में आयुर हर्बल शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, बट वो शैम्पू ख़त्म हुआ था, इसी वजह से मैं क्लिनिक प्लस शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ। ये भी शैम्पू मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। जशन को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, उसके बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं होता है। शैम्पू से मैं या फिर आयुर शैम्पू यूज़ करती हूँ या फिर क्लिनिक प्लस, ये दोनों ही शैम्पू मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो देखिए अब उसके बालों में कितनी अच्छी झाग हुई है। जशन की अगर हम पाउच यूज़ करें तो कम से कम आठ से लेकर दस पाउच यूज़ हो जाते हैं क्लिनिक प्लस के, इतना ज़्यादा शैम्पू लगता है क्योंकि बाल भी काफ़ी लंबे हैं और वीक में एक बार मैं Hair Wash करवाती हूँ। इस बार मैंने वीक में तीन बार उसे Hair Wash करवाया है क्योंकि होली की वजह से बार बार वो अपने बाल गंदे कर लेता था। तो देखिए कितनी अच्छी शैम्पू की झाग हुई है। अब उसके बाल अच्छी तरह से क्लीन हो गए थे, डस्ट वगैरह सारी निकल गई थी। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो देखिए अच्छी तरह से मसाज करने के बाद अब मैं उसके बालों में पानी डाल रही हूँ ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए।
अब जैसे समर स्टार्ट है तो मुझे वीक में दो बार Hair Wash करवाना पड़ेगा क्योंकि गर्मियों में तो स्वेटिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है और Jashan के बाल तो वैसे भी इतने लंबे हैं तो उसे स्वेटिंग ज़्यादा होती है, उसे पसीना बहुत ज़्यादा आता है, जिस वजह से मुझे दो तीन तीन दिनों बाद ही उसे Hair Wash करवाना पड़ता है। और Hair Wash करवाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि उसके बाल लंबे हैं, संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। उस, उसको तो परेशानी होती है, साथ में हमें भी होती है, बट फिर भी हम उसके बालों की बहुत अच्छी तरह से केयर करते हैं, जिस वजह से उसके बाल काफ़ी ज़्यादा Long strong healthy हैं। तो देखिए अच्छी तरह से मैं उसके बालों में पानी डाल रही हूँ ताकि सारा शैम्पू अच्छी तरह से निकल जाए। किसी भी तरह का कंडीशनर मैं उसके बालों में यूज़ नहीं करती हूँ, कभी भी मैंने कंडीशनर यूज़ नहीं किया है क्योंकि कंडीशनर की कभी ऐसी नीड होती ही नहीं है, क्योंकि मैं शैम्पू अच्छा यूज़ करती हूँ। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है। ऑयलिंग मैं वीक में दो बार करती हूँ, जिस वजह से कंडीशनर करने की कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो देखिए Hair Wash मैंने उससे करवा दिया। आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए Friends, मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, Bye.